हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार EKLAVYA 4.0 बैच में। फटाफट कनेक्ट हो जाइए। कल ऑलरेडी हम लोग ये कर चुके हैं, जितने भी एप्लीकेशन वाले चैप्टर होते हैं उनको अच्छे से करना चाहिए बच्चा। CET के अंदर एप्लीकेशन लेवल के क्वेश्चंस ज्यादा पूछे जाते हैं। APPLICATION OF DERIVATIVE हो, APPLICATION OF DEFINITE INTEGRATION हो, ये क्वेश्चन में ना एकदम जैसे बोर्ड में थोड़े आसान पूछता है, बट CET में थोड़े घुमा घुमा के पूछता है, इसलिए मैं इतनी सारी टेक्निक्स दे रहा हूँ। कल ऑलरेडी हमने बहुत सारे क्वेश्चन देखे हैं APPLICATION OF DEFINITE INTEGRATION के। चलो कुछ आज और मजेदार क्वेश्चन करते हैं। ऑल my dears कहाँ रह गए, आ जाओ फटाफट। Yes my dear, APPLICATION OF DEFINITE INTEGRATION EKLAVYA 4.0 batch में, ठीक है, एकदम एकदम फटाफट। All my dear, all my dear. चलो बच्चों, कल हमने देखा था काफी शॉर्टकट्स, शॉर्टकट शॉर्टकट शॉर्टकट। आज हम कुछ और देखेंगे, शॉर्टकट्स भी देखेंगे और एक ऐसे क्वेश्चन देखेंगे जो साइन कॉस वाले क्वेश्चन होते हैं जिससे बच्चों को डर लगता है, वो क्वेश्चन भी आज हम देखने वाले हैं। ओके, चलो शुरू किया जाए। सबसे पहले अगर आपको कभी साइन एक्स या कॉस एक्स वाला क्वेश्चन आए तो क्या करना है, जो बहुत इजी होता है। पहले मैं इसका बेसिक कंसेप्ट बताता हूँ बच्चों। साइन और कॉस वाले जो क्वेश्चंस होते हैं उनका बेसिक आपको सीखना है। ये वाई होता है, ये एक्स होता है बच्चों, ये जीरो है, यहाँ पर ये एक्स होता है, सॉरी यहाँ पर एक्स लिख दिया क्या, ये ये एक्स है। ओके, यहाँ पर देखो बच्चों ये इस तरह से होता है, ये पाई बाई, थोड़ा सही करते हैं, pi by two pi, three pi by two, एकदम ध्यान से देखिएगा, और टू पाई, ये एकदम ध्यान से देखना है। जो मैं बेसिक आज बता रहा हूं APPLICATION OF DEFINITE INTEGRATION, ये चैप्टर यहाँ खत्म करेंगे हम लोग, और इसके अंदर जो आप साइन और कॉस वाले क्वेश्चन बताने जा रहा हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, लाला को आज बुक मिल गई है, thanks for the book, very good. Okay, तो देखो बच्चों कैसे करना होता है एकदम। चैप्टर का नाम क्या है, APPLICATION OF DEFINITE INTEGRATION। EKLAVYA 4.0 batch चल रही है जिसमें बहुत ही अच्छे अच्छे तरीके बता रहा हूँ। ओके, बुक हेल्पलाइन कोई उठा नहीं रहा है बेटा, आपको मैंने क्या बताया है, आपको DINESH SIR helpline number पे कॉल करना है, बुक हेल्पलाइन पे नहीं। Okay, DINESH SIR helpline number भेजो चैट में सर। जो कोई भी बुक से रिलेटेड या किसी भी चीज से रिलेटेड इशू है, आप हमारे DINESH SIR के हेल्पलाइन पे कॉल करो। तो देखो साइन कॉस वाले क्वेश्चन कैसे किए जाते हैं, एकदम ध्यान से देखना। जो भी साइन कर्व होगा वो यहाँ पर समझो वन और यहाँ पर माइनस वन है, कर्व यहाँ जीरो से उठता है और साइन नाइन्टी पे वन हो जाता है और फिर पाई पे जीरो होता है, फिर थ्री पाई बाई टू पे उठता है और टू पाई पे गिरता है यहाँ पर। तो इस तरह से ये साइन कर्व होता है। सर हमें कैसे पता चलेगा कैसे बनाना है नहीं बनाना है डायग्राम, टेंशन नहीं लेना है। ओके, बच्चा बोल रहा है इफ्तारी करना है, इफ्तारी करते रहो, देखते रहो, कहाँ मैंने आपका हाथ पकड़ा है।
जो जिन बच्चों का रमजान महीने का रोजा रखा हुआ है वो बच्चों से रिक्वेस्ट है आप इफ्तारी करते रहिए या करके आ जाइए, कोई बात नहीं है। हम्म? <clears throat> देखो बच्चों कैसी होती है कि कभी भी साइन कर्व ऐसे होता है और कॉस कर्व ऐसे होता है, समझ में आ रहा है? ऐसे व्हाइट वाला जो है कॉस कर्व है, जो व्हाइट है वो कॉस कर्व है, वो वन से स्टार्ट होता है, और जो येलो वाला है वो साइन कर्व है, वो साइन कर्व जीरो से स्टार्ट होता है। इस तरह से होता है, आपको ध्यान रखना है। अब हम लोग साइन की बात करेंगे एकदम, ठीक है। तो देखो सबसे पहले याद रखो कि अगर हमें एरिया अंडर करो बोला है तो कैसे निकालेंगे। कभी भी हम zero to pi by two लेते हैं बच्चों, यहाँ पर जो ये एरिया है ये हमेशा वन होता है। जब भी साइन होगा sine x zero to pi by two हमेशा वन होगा। अगर हमें बोला है कि नहीं जीरो से लेके पाई तक, तो यहाँ पर देखो एक ये और एक ये है, ये भी वन होगा। अगर मुझे बोला है जीरो से पाई तक तो आपका वन और वन मिलके टू हो गया एरिया, डायरेक्ट करना है। कभी हमको बोला है कि भाई ये जीरो से लेके थ्री पाई बाई टू तक, यहाँ तक जीरो से लेके थ्री पाई बाई, तो ये भी वन होता है, माइनस वन नीचे होगा तो माइनस वन, बट हम एरिया को हमेशा पॉजिटिव लेते हैं, ठीक है, माइनस वन आएगा बट वन, तो यहाँ से यहाँ तक क्या होगा one one two one three, समझ में आ रहा है? इस तरह से होता है, बस ये याद रखो, ये शॉर्टकट है। नंबर चल रहा है चैट में, किसी को कोई भी तकलीफ है मेरी टीम का हेल्पलाइन नंबर है, उस पर आप कांटेक्ट करके अपने प्रॉब्लम बता सकते हो, उस पर व्हाट्सअप मैसेज भेज सकते हो और अपनी तकलीफ बता सकते हो। ओके चलो बच्चों क्वेश्चन देखते हैं, साइन कॉस वाले क्वेश्चन देखेंगे। ऑल my dears, देखो area bounded by the curve. अब मैं शॉर्टकट सिखा रहा हूं तो मैं आपको पहले थोड़ा सा डिटेल में बताऊंगा और फिर आपको शॉर्टकट कैसे करना वो बताने वाला हूं। अभी मैंने जो ऑलरेडी आपको बताया, ओके, ये एक्स एक्सिस ये वाई एक्सिस होता है, ये जीरो होता है बच्चों, यहाँ से इस तरह से होता है। यहाँ पर हमेशा आपको याद रखना है pi by two, pi, three pi by two, इस तरह से होता है, एकदम याद रखो बच्चों, और टू पाई ऐसे होता है बच्चों। तो अब क्या करना है, देखो यहाँ से सबसे पहले हमारा कर्व कौन सा है, देखो area bounded by the curve sine x. देखो हाँ, ये सब जेईई मेन में भी सब क्वेश्चन आते हैं, जेईई मेन का क्वेश्चन लेने वाला हूं। एक मिनट है बच्चों, देखना जरा बच्चों, मैंने अभी अभी ये चीज आपको बताई है। यहां से कभी भी याद रखना, जीरो से ये पाई बाई टू पे उठता है, पाई पे गिरता है, थ्री पाई बाई टू पे उठता है और टू पाई पे गिरता है। ये होता है साइन कर्व, हमेशा इस तरह से होगा, याद रखना। जीरो से स्टार्ट होता है साइन, कॉस होगा वो वन से स्टार्ट होता है। अब देखो होगा कैसे, आज लगता है नोटिफिकेशन नहीं गया क्या, आया क्या तुम्हें? देखो कोई बात नहीं है, जो भी बच्चे आ गए एकदम ध्यान से देखो, धीरे धीरे बच्चे आ रहे हैं जिसको नोटिफिकेशन नहीं गया होगा, बट टाइम टेबल आप फिक्स रखो। कभी कभी यूट्यूब का नोटिफिकेशन नहीं जाता है तो आपको हमने जो टाइम टेबल दिया उस टाइम टेबल से आप अपना टाइम टेबल बनाओ कि भाई मुझे साढ़े छः बजे DINESH SIR के चैनल पे जाना है, क्योंकि वहाँ पर यूट्यूब का लेक्चर आता ही आता है, तो कोई भी नोटिफिकेशन का वेट नहीं करना है। आकाश लिखता है मैं डिप्रेशन में आ गया हूँ, मुझे यहाँ समझता है लेकिन एमसीक्यू सॉल्व करने नहीं आता। प्रैक्टिस कर बेटा आकाश, मेरे डिटेल लेक्चर देख, आपको समझ में आएगा। डिप्रेशन में आ गया है पगले, डिप्रेशन अभी आया, अभी तेरी शादी नहीं हुई, बच्चे नहीं हुए। असली डिप्रेशन तो शादी के बाद आता है, जब फैमिली की जिम्मेदारी तेरे सर पे आएगी। अभी तू माँ बाप के छत्र छाया में पल रहा है, माँ बाप कमा के तुझे खिला रहे हैं, कपड़े से लेके खाना पीना तक, हर चीज तक, बुक से लेके हर चीज तक तुझे माँ बाप दे रहे हैं, तू क्या डिप्रेशन ले रहा है? असली डिप्रेशन तो तब आएगा कि अपने लाइफ में तू सक्सेसफुल नहीं हो पाएगा और तेरे ऊपर घर की पूरी जिम्मेदारी आ जाएगी। दो चार नन्हे मुन्ने बच्चे तेरे कंधे पे यहाँ वहाँ खेलते रहेंगे, पापा मला नवीन कपडे पाहिजे, आणि पापाच्या खिशात एकही रुपया नाही। बायको म्हणणार मुझे झुमका दिला दो, झुमका दिला, मंगलसूत्र दिला दो, हाँ और तेरे पास पैसे नहीं है, तब असली डिप्रेशन आएगा। मेहनत कर चुपचाप से, समझ रहा है, मेहनत कर, सब होगा। सम सॉल्व नहीं हो रहा सर मैं डिप्रेशन में हूँ, तो डिप्रेशन ना हो गया, मजाक हो गया है, ठीक है ना। ऐसा नहीं लिखते डिप्रेशन में हूँ। पढ़ाई वढ़ाई करो, ऐसा करो फ्यूचर में जब भी अपनी फैमिली हो, बच्चे बोले पप्पा ये चाहिए, एक बिना सोचे समझे बच्चे को मिल जाए। बीवी बोली ओ मुझे नौ लाख का हार मंगवा दो, ले बीवी ले नौ लाख का। पप्पा बोलेंगे मुझे यार तीर्थ यात्रा करनी है, मम्मी बोले लो टिकट फ्लाइट से जाओ। इतना दम होना चाहिए, ठीक है कि नहीं? इतना जेब में नोट होना चाहिए। वो कैसे होगा? सफलता पाके होगा, हाँ, तो तुम सक्सेसफुल हो। इसको बोलते हैं फाइनेंशियल फ्रीडम, आर्थिक आजादी, कि आपको किसी भी चीज के लिए सोचना ना पड़े। घर के किसी मेंबर को कुछ तो प्रॉब्लम हो गया, अचानक से ऑपरेशन करना है, लाखों रुपए लगने वाले हैं और एडमिट करना है, और बड़े हॉस्पिटल में आप लेके गए हो। अब उसको लेके जाने के बाद वहां पर उन्होंने तुरंत बोला कि एक लाख रुपए डिपॉजिट करना पड़ेगा और ऑपरेशन का तीन लाख खर्चा आएगा। अब आपका कोई जिगरी या एकदम जान से भी प्यारा फैमिली मेंबर है, अब आपको वहां सोचना पड़ जाएगा माय गॉड मैं इतने रुपए कहाँ से अरेंज करूंगा यार। फिर आपको सोचना पड़ेगा यार गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाते हैं वहां पैसे नहीं लगेंगे, लेकिन गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जब आप जाते हो, कोई एक बंदा जाता है तो वहां पता चलता है चल बाहेर उभा राहा, अरे खूप सिरियस आहे, अरे काय झालं तिथे, तिथे पेशंटला तिथे ठेव, अरे तिथे बोलले होते प्रायव्हेटमध्ये आयसीयू मध्ये ठेवायला, अरे तिथे बोलले होते काय झालंय, त्या काय नाही झालं, उभा राहा लाईनीत, बघूया नंतर, ऍडमिटच घेत नाहीये. तिथे तुला विचार पडतो अरे यार पैसे असले असते तर प्रायव्हेटमध्ये केला असता. वो जो सिचुएशन है वो आनी नहीं चाहिए. इतनी सारी चीजें आपको बना के रखनी पड़ेगी आगे, अभी फ्यूचर में फैमिली की सुरक्षा हो, हर चीज हो, ठीक है ना भाई।
चलो अभी देखो ये साइन, साइन वाले क्वेश्चन से बच्चे डरते हैं, साइन कॉस। मैं उनको ऐसा एक मंत्र देने वाला हूं, एक ऐसा, समझ में आ रहा है, एक ऐसा आइडिया देने वाला हूं, उस आइडिया को लेकर यहां पर साइन वाला क्वेश्चन कुछ भी आ जाए बच्चे कर लेंगे। देखो कभी भी याद रखना, जीरो से पाई बाई टू में साइन का जब भी होगा, अगर मैं बोलूंगा भाई साइन एक्स है और इसका क्वेश्चन है x is equal to zero से x is equal to pi by two है, तो ये क्वेश्चन है, समझो ये क्वेश्चन है, तो इसका एरिया कितना आएगा, साइन एक्स वाला क्वेश्चन है, एरिया कितना आएगा, y is equal to sine x है, एरिया कितना आएगा। तो आपको मैं बताना चाहता हूं इसका एरिया हमेशा जीरो से लेके कितना बोला है, zero to pi by two, zero से पाई बाई टू, ये एरिया हमेशा वन होगा, खत्म। डायरेक्ट याद रखो, कोई सॉल्व करने का नहीं, खत्म। यूनिट वन स्क्वायर यूनिट, खत्म। समझ में आ रहा है? अगर हमको यही क्वेश्चन घुमा के पूछता है क्वेश्चन कि y is equal to sine x, एकदम ध्यान से देख बेटा, x is equal to zero से लेके x is equal to pi है, एकदम ध्यान से देख, तू मुझे एक पांच सेकंड में आंसर देगा बे। अब एरिया कितना आएगा, अब तू देखेगा, देख x जीरो से पाई, ये जीरो से लेके पाई यहां तक, तो क्या करेगा, ये वन, ये भी लेना पड़ेगा वन, तो जीरो से लेके पाई, तो ये टेम्बुक, ये टेम्बुक, ये वन, ये वन मिलके टू हो गया, एरिया इज टू, खत्म। आया समझ? समझ में आया? समझ में आया? यस। ये क्वेश्चन, तीसरा question, y is equal to sin x, x is equal to zero, x is equal to three pi by two. अब मैं चाहूंगा कि आप लोग बताओ फटाक से direct answer, area will be how much. मैं चाहूंगा कि आप बताओगे, कह दूं तुम्हें आंसर क्या है, जल्दी बोलो मुझे आंसर। यहां तक है, चलो मुझे एरिया बताओ जल्दी कितना आएगा। ए my dear, A my dear, कहाँ रह गए मेरे साथियों, एरिया बताओ रे बाबू। क्वालिटी नहीं दिख रही है, क्वालिटी दिख रही है क्या बराबर? देखो तीन, एरिया तीन, नंबर बदलला, उत्तर बदलला। काय म्हणतात साहेब, y is equal to sin x, प्रश्न एकच आहे, ते क्रायटेरिया बदलत आहे, x is equal to zero to x equal to two pi. आता सांग सांग भोलानाथ, अरे पाऊस पडेल काय, सांग सांग भोलानाथ, पाऊस पडेल काय, याचं उत्तर किती येणार ते सांग मला बाळा। ओके, एरिया किती असणार बघा, zero to pi by two pi, zero से लेके टू पाई।
जीरो, ए हीरो देख, जीरो से लेके टू पाई तक, तो यहां से यहां तक कितने टेम्बुक? एक, एक, दोन, तीन आणि एक, चार। एरिया किती असेल? चार। समझ गए? समझ गए? अभी एक और क्वेश्चन पूछ रहा हूं मेरे दोस्त। Question y is equal to sin x, x is equal to pi by 2, x is equal to 3 pi by 2। बदलला काय? प्रश्न बदलला। उत्तर देता येईल का? उत्तर देता येईल का? हे बच्चे, क्या तुम उत्तर बता सकते हो? देखो एरिया है पाई बाई टू से three pi by two, pi by two सुन रहा है ना तू, रो रहा हूं मैं, जल्दी बोलो। पाई बाई टू से three pi by two, pi by two में ये टेम्बुक, थ्री पाई बाई टू तक ये टेम्बुक, वन वन। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, सही जा रहे हो, डायरेक्ट आंसर देना सीख गए हो। ओए होए ओए होए, हाय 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 हाय। चलो इसका आंसर बताओ। अभी ये सब आ गया, अभी जो क्वेश्चन था उसका आंसर बताओ। ज्योग्राफी नहीं पढ़ाएंगे बेटा, ज्योग्राफी नहीं है कोई टीचर मेरे पास। हाँ, चलो अभी ये जो क्वेश्चन था इसका आंसर बताओ। देखो नोटिफिकेशन नहीं गया फिर भी बहुत सारे बच्चे आ गए, टाइम टेबल पता है सबको। The area bounded by the curve y is equal to sin x between x is equal to 0, x is equal to 2 pi. Direct देखो 0 से 2 pi, ए हीरो 0 से 2 पाई, 0 से 2 पाई, 0 से 2 पाई, 0 टू 2 पाई, 0 से 2 पाई के बीच में कितना टाइम हो गया देखो, एक, एक, दोन, एक, तीन, एक, चार, चार। हे दादा बिना इंटीग्रेशन का सिखाता ये सर, येड़ा बनाता है। बोले क्या हुआ? चैप्टर का नाम है APPLICATION OF DEFINITE INTEGRATION। ये इंटीग्रेशन वापरो ना तुम, बिना इंटीग्रेशन का कोई सम होता है क्या? मार्क्स देगा क्या ये लोग? अरे हे बाबू वो बोर्ड में होता है, वो बोर्ड में होता है। CET का क्वेश्चन, ओके, CET का क्वेश्चन खुद से करने का, तुक्का करके भी तू लिख दिया फोर और तेरा सही होगा तो मार्क्स मिलता है। कोई नहीं पूछेगा कैसा लाया, बाजू वाले से पूछ के लाया या अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो अस्सी नब्बे पूरे सौ सौ से निकला था आगा, चोर निकल के भागा, ऐसा लाया या सॉल्व किया पूरा इंटीग्रेशन से। बिना इंटीग्रेशन कोई नहीं पूछता रे बाबा, कोई नहीं पूछेगा।
समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है कैसे आ रहा है? तो भाई कुछ नहीं बोलेगा, बिना इंटीग्रेशन के सिखा रहा सीखना। ऐसे भी बोर्ड में इंटीग्रेशन छोड़ के रखा आधे बच्चों ने, क्या मालूम किसका किसका सुन के आते, बिना इंटीग्रेशन करके बोर्ड में 92 मार्क्स ला सकते। कशाला दिले ते सिलेबस मध्ये इंटीग्रेशन? आधे लोग तो यही देख के गए थे, 100 में से 92 के ऊपर आ सकता है बिना इंटीग्रेशन, बिना मैथ्स टू पढ़े। बाद में उधर गए बोले वेक्टर लाइन प्लेन का मैथ्स वन ही पढ़ के गया था, मैथ्स टू छोड़ के गया था बोर्ड में, क्योंकि मुझे मेरे सर ने बोला वो वेक्टर लाइन प्लेन का क्वेश्चन ही नहीं किया। फिर बोले वो लास्ट लास्ट में जनवरी फरवरी में क्लासेस में सिखाया, वो बाद में रिवाइज किया नहीं तो भूल गया, पोपट हो गया। मैथ्स टू किया ही नहीं था और मैथ्स वन के क्वेश्चन कर ही नहीं पाया। सर पास होऊंगा क्या मैं, ग्रुपिंग होगी क्या मेरी? ठीक है जान दे, तू इंटीग्रेशन छोड़ा इसलिए तेरे को बोला जान दे, इंटीग्रेशन के बिना भी सिखा रहा हूँ। कल के लेक्चर में भी ऐसा ही हुआ था, तुझे याद है क्या? बिना इंटीग्रेशन के सॉल्व कर दे। आज बुक ऑर्डर किया, 6-7 दिन में आएगा बेटा। ओके, अब एक और क्वेश्चन लेते हैं, मुझे लगता है मेरे बच्चे करके बनाएंगे। अभी देखो ये वापस से वही है, sine x. All my dears, ए बचुआ ध्यान दे, खाली तुझे ग्राफ बनाने आना चाहिए बस। ओके, ग्राफ बनाने जिसको आ गया, अबे तेरा सर तुझे सिखा रहा है, तू काहे घबरा रहा है? तेरा सर तुझे सिखा रहा है, तू काहे घबरा रहा है? सोशियोलॉजी ज्योग्राफी नहीं आएगा बेटा, मेरे पास टीचर नहीं है कोई। नेक्स्ट ईयर से मैं सब टीचर्स लाने वाला हूँ, टेंशन मत लो, हर सब्जेक्ट आएगा नेक्स्ट ईयर आएगा, बट आपके जूनियर्स के लिए। मैं सिर्फ एक सब्जेक्ट लेके बैठा था, परेशान हो गया था। आपके शॉर्टकट की पीडीएफ चाहिए, ओए होए होए होए, बता तो रहा हूँ, रोज लिख लिया करना। हमारे सारे कोर्सेज में अवेलेबल है, टेंशन मत लो। फॉर्मूले बुक में भी है, जो भी मेरे शॉर्टकट्स है ना, मैंने फॉर्मूले बुक में दिए हुए बेटा, दिखाता हूँ रुक। ये जो फॉर्मूला बुक है ना छोटी सी, EKLAVYA पब्लिकेशन डॉट कॉम, सारे चैप्टर के एकदम प्रिंटेड, इसको हमेशा पढ़ते रहो, पूरा याद हो जाएगा। चलो एकदम टेंशन मत लो। आता बुक कुठे भेटते ते मैं वो मैंने हमारे यूट्यूब चैनल के कम्युनिटी में जाओ, 2 दिन पहले मैंने डाला हुआ है, पूरा एड्रेस डाला है, मुंबई और छत्रपति संभाजी नगर है ना, औरंगाबाद, दोनों जगह का एड्रेस डाला, वहां जाके आप ले सकते हो। देखो यहाँ पर कैसे है कि हमेशा याद रखना पाई बाई टू लेने का, pi by two pi, three pi by two, two pi, ये हमेशा ऐसा, और माइनस में भी ऐसे लेने का, minus pi by two minus five, है ना। अब देखो ये जीरो से उठता है, जीरो से उठता है, पाई पे गिरता है और आगे ऐसे जाता है, ठीक है। लेकिन ये बोला है देखो x minus pi by two से एक्स पाई बाई टू, तो माइनस पाई बाई टू ये से पाई बाई टू, देखो ये इधर आएगा और इधर ऐसे उठेगा, बरोबर। अभी देखो, अभी हमको रेंज पकड़ना पड़ेगा, range minus pi by two कहाँ है दादा, ये माइनस, और पाई बाई टू कहाँ है दादा, ये देखो ये। अब इसका देखो ये वाला एरिया कितना होता है, वन, ये भी एरिया क्या होगा, वन, माइनस वन होता है नीचे, बट वन पॉजिटिव करने का एरिया। अब देखो यहाँ से यहाँ क्या आया, माइनस पाई बाई टू, यहाँ से लेके यहाँ तक क्या आएगा, वन प्लस वन। आंसर बोल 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 बोल, तुझे क्या चाहिए, आंसर चाहिए या क्वेश्चन चाहिए? अरे भाई माइनस पाई बाई टू ये रहा जीरो से पीछे, और पाई बाई टू ये रहा, ये देखिए ये माइनस पाई बाई टू है और ये पाई बाई टू है, यहाँ से यहाँ तक कितने टेम्पो के, एक, ये दो, दो टी है ये, याद आया? जीरो मत ले, कुछ बच्चे बोलेंगे सर ये वन और ये माइनस वन, दोनों को प्लस किया जीरो, बट ऐसे नहीं होगा। कि अगर ये जीरो है तो ये एरिया मतलब कुछ है ही नहीं क्या, एरिया मतलब कुछ होगा कि नहीं होगा? तो कभी भी एरिया निगेटिव आ रहा है तो पॉजिटिव ले लो, ये माइनस वन आता है नीचे तो वो प्लस वन लेना, plus one plus one two, ये गलत हो गया, समझ में आ रहा है? एरिया कभी भी पॉजिटिव लेना, अलग अलग लेने का। अब ये माइनस वन आएगा, कैसे पता चला माइनस? ये लाइन के नीचे माइनस होता है, लाइन के ऊपर प्लस होता है। इतना इजी तुच्चा प्रश्न आता है क्या? शिवाजी गायकवाड़, शिवाजी बोल रहा है इतना इजी प्रश्न आता है क्या? बेटा अगर तुझे ये तरीका मैं नहीं बताता वन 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 वाला, तो ये सबसे हार्ड क्वेश्चन है। साइन कॉस के क्वेश्चन देख के बच्चे डर जाते हैं, समझ में आ रहा है शिवाजी गायकवाड़? तो ये इजी तुच्चा क्वेश्चन था नहीं, मैंने बना दिया। अब तेरे लिए ये इजी तुच्चा क्वेश्चन है क्योंकि तुझे इसकी जो इसकी ना मतलब नस पकड़ ली हमने ऐसे क्वेश्चन की। अब समझिए यही क्वेश्चन है एंड मैं बदल रहा हूँ बेटा, y is equal to sine x, देखते तू कर पाता है कि नहीं। X is equal to minus pi to x is equal to three pi by two. अगर तुमने बता दिया, मैं सच कहता हूं मैं आगे बढ़ जाऊंगा, कॉस वाले क्वेश्चन लूंगा। अगर तुमने बता दिया तो मैं सच कहता हूं मैं आगे बढ़ जाऊंगा, कॉस वाले क्वेश्चन लूंगा, मैं समझ जाऊंगा कि तुम्हें साइन आ गया है। ब्रूट बोट बोल म्हणतोय तुम्हाला माझ्याकडून दोन लाडू, ठीक है धन्यवाद। हो गया क्या पांच? अरे बाप रे, एक दो तीन चार पांच, कान पकड़ के नाच। उत्तर है ये चार कौन बोला वो? कब पांच बोल रहे? अरे बाप रे, पांच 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 पांच, इसका उत्तर पांच है क्या? देखते कितना है। सब लोग बोल रहे भाई मुझे लगता है अभी ये साइन का क्वेश्चन छोड़ना पड़ेगा, तुम लोग सही सही बताएगा तो फिर मैं छोड़ के चला जाऊंगा। माइनस पाई, ये minus pi, three pi by two, देखो यहाँ से है, एक एक दोन, एक तीन, एक चार, एक पांच, इधर तक ये एक दोन तीन चार पांच, उत्तर ये तो पांच, सबने बोला पांच। चलो साइन का गेम ओवर, सबको आ गया मतलब, सबको आ गया मतलब आ गया। देखो वापस से लाइक सिर्फ 500 भी लाइक नहीं है, देखने वाले हजार के ऊपर है, देखने वाले हजार के ऊपर, लाइक नहीं। ए, बहुत कंजूस है रे तुम, तुम क्या बोलेगा रे बच्चे लोग बहुत ये। अच्छा अभी तुमको अगर साइन के क्वेश्चन समझ में आ गए तो हजार लाइक अभी एकदम 30 सेकंड में हजार लाइक कर दो, क्योंकि तुम लोग हजार के ऊपर देख रहे, हर एक ने एक लाइक दिया किया तो हो जाएगा, जिसने लाइक किया वो मत करो, लाइक तो बढ़ाना चाहिए ना यार, तुम लोग कैसा करता है यार तुम लोग। चलो अभी कॉस वाले क्वेश्चन देखते हैं। साइन हो गए, साइन का क्वेश्चन आएगा कर लेगा, साइन का क्वेश्चन आ गया तो कर लेगा, ठीक है। चलो अभी कॉस आए तो क्या करने का, कॉस ए भाऊ ए दादा ये इकडे एक्स वाई जीरो तसंच हा pi by two pi three pi by two two pi minus pi by two minus pi. देखो कभी भी याद रखना, कैसे पता चलता मालूम है, देखो साइन जीरो है ना वो जीरो होता है, और साइन 90 है ना वो 1 होता है, इसलिए जब भी जीरो होगा ना, जीरो पे साइन जब होगा तो जीरो से उठता है, और साइन 90, 90 पे ये 1 होता है, मतलब यहाँ पर 1 है समझो, तो ये जीरो से 90 पे 1 होता है साइन वाला। बट कॉस होगा तो क्या होगा देखना, कॉस होगा तो क्या होगा, देखो कॉस जीरो होगा ना तो 1 होता है, और कॉस 90 होगा ना तो जीरो होता है, याद रखना। अब देखो ये जीरो है, ये जीरो और ये 1 है। अब कॉस का ग्राफ कैसे होगा, कॉस जीरो, जीरो पे 1, ये जीरो पे 1 यहाँ पर आएगा स्टार्ट, और 90 पे जीरो, ये 90 पे जीरो यहाँ आएगा, मतलब ऐसे, समझ आ रहा है। और कॉस पाई होता है ना, कॉस पाई माइनस वन होता है, याद रखो, तो पाई पे माइनस वन, ये 1 है तो ये माइनस वन, तो ये 1 pi by two minus one like this, फिर ये जाएगा ऐसे, फिर जाएगा ऐसे, समझ आ रहा है। फिर यहाँ से ऐसे आएगा, ऐसे आएगा, ऐसे, ओके। फिर ये minus three pi by two होगा तो फिर ये ऐसे, ये कॉस का ग्राफ होता है, कभी भी याद रखना, कंफ्यूज मत होना। फॉर्मूला पीडीएफ चाहिए बेटा, फॉर्मूला की बुक है, ये देख, ये है हमारे कोर्स में, अगर तू है तो वहां पर फॉर्मूला का ई बुक भी दिया हुआ है, DINESH SIR ऐप के ऊपर फॉर्मूले की ई बुक है, कहीं से भी ले ले, ठीक है। ये कॉस का ग्राफ है, देखो दोनों ग्राफ में फर्क क्या है, देखो साइन का ग्राफ जीरो से उठता है और पाई बाई टू पे चढ़ता है, फिर पाई पे गिरता है। कॉस का ग्राफ ये 1 से जीरो रहेगा तो वहां 1 से स्टार्ट होता है और पाई बाई टू पे गिरता है, उल्टा। ये चीज याद रखना जो टेक्निक बताया मैंने, समझ में आ रहा है।
हजार लाइक भी नहीं हुआ, ये जानबूझ के ना, बहुत आलसी लोग हैं, आलसी लोग हैं, करते ही नहीं है, जाने दो, मैं नहीं बोलूंगा अभी, जिसको करना है करेगा। चलो zero to two pi y is equal to cos x. देखो फिर से वही टेक्निक, चीज वही है, चीज वही है। देखो एक यहां से ऐसे रहेगा ना, ये वन, ये वन, देखो ये कैसा आधा इधर आधा इधर, ये वन, ये वन, ये वन, ये वन, है ना, यहां तक वन और आगे वन, इसमें भी वही होता है। समझ में आ रहा है? अब टेक्निक क्या है देखो, ब्रह्मास्त्र बुक आज घेतली तर सहा सात दिवसात येईल, सात दिवस धरून ठेवायचं। ऑफलाईन घ्या तुम्ही, छत्रपती संभाजीनगर किंवा मुंबई, आमचा ॲड्रेस घ्या, तिथे हातोहात जाऊन घ्या जर तुम्ही जवळ असाल तर। देखो जीरो से लेके टू पाई, देखो जीरो ये रहा, ए बाबू ये देख जीरो ये रहा, जीरो टू पाई देख ये रहा, आंसर बोल, जीरो से लेके टू पाई तक आंसर बोल बेटा। देख यहां से ये वन आएगा, फिर ये वन आएगा, वन वन वन, यहां तक जाना, फिर ये वन आ गया, फिर ये वन आ गया, देखिए one one two one three one four, answer is four. मेरा बच्चा हो गया क्या तू बोर भाई? साइन कॉस वाले क्वेश्चन, क्या बात, ये पांच महेश बोर से बोलते हैं पांच, कैसा? ठीक है चलो आ गया, समझ में आ गया। अगर मैं क्वेश्चन बदल दूं तो क्या तुम कर पाओगे क्या? देखो साइन कॉस वाले क्वेश्चन कर लेगा रे मेरा बच्चा, कर लेंगे, नैना ठग लेंगे, अरे मेरे बच्चे कर लेंगे। चलो देखते हैं, कर लेंगे। टू पाई को पाई कर दिया और यहां पर है question y is equal to cos x. देखते हैं जोर कितना बाजू कातिल में है, एरिया निकाल के बता तो समझ जाऊंगा। आज तो तू ही करेगा रे, रोज DINESH SIR करते हैं, आज तू करेगा, आंसर देगा, जल्दी बोल। ओके जल्दी जल्दी बता, तू बता आंसर, क्वेश्चन कुछ भी आएगा तू आंसर बताएगा रे बाबा। क्वेश्चन का टाइप बदलो, बदलेंगे, प्रैक्टिस तो कर ले, ठीक है। कितना आएगा बोल जल्दी, दोन। अच्छा चलो आता एक म्हणतो मी लेट आहे, जरा रिपीट करा सर, असं नसतं। तू यूट्यूबच्या खाली जे रेड लाईन चालू आहे त्याला पाठीमागे घे, रिवर्स मध्ये स्टार्टिंग स्टार्टिंग पासून बघ। जो लोग लेट आ गए वो यूट्यूब पे जो ये वीडियो आगे चल रहा है उसको पीछे खींच के कर दो और स्टार्टिंग से देखो, ठीक है। दो आ गया, कैसे दो आया बच्चे? देखो जीरो से पाई, जीरो से ए भाई, जीरो ते पाई, जीरो ते पाई, ए भाई जीरो ते पाई, पाई इथपर्यंत आहे पाई, झिरो ते पाई यामध्ये किती आहे बघा, एक टेम्बुक one one two one one two two. अजून एक विचारू, अजून एक विचारू।
चला y is equal to cos x बघूया कोण म्हणतंय. X is equal to minus pi by two, x is equal to three pi by two. देखो कुछ भी लिमिट आएगा, डरना नहीं, घबराना नहीं। देख भाई तुझे जो चीजें मैं बता दे रहा हूं ना भाई, ऐसा चार पांच मिनट लेने वाले, टाइम लेने वाले क्वेश्चन है। दस सेकंड के अंदर तू आंसर देगा, दस सेकंड के आंसर अंदर आंसर देगा। चल मेरे भाई, minus pi by two, three pi by two किधर है? ढूंढ ले, अरे ढूंढ ले, अरे कैसे ढूंढेगा? माइनस पाई बाई टू किधर है? ये माइनस पाई बाई टू, बोलो बोलो। थ्री पाई बाई टू किधर है? ये थ्री पाई बाई टू। अरे मारना एक, एक दोन तीन चार, कितना आया? अरे चार बोल रहे क्या? चार बोल रहे हैं। ऐसा देखने का, देख x minus pi by two कहां पर है? ये रहा। X three pi by two कहां पर है? ये रहा। तो एक, एक दोन, एक तीन, एक चार। क्या सिंपल आहे रे बाबा, काय चाललंय तुमचं? उज्ज्वला काय लिहिते? सर तुम्ही खूप छान शिकवता, एनडीए मॅथ्स लेक्चर घ्याल का? आता सध्या CET चं घेतोय, त्याचं आपण गॅरंटी घेणार नाही एनडीएची. आता कॉसमध्ये एक शेवटचा प्रश्न, कॉससाठी y is equal to cos x, एवढं एकदम ना खतरनाक विचारतो मी. हा, then x is equal to minus three pi by two to x is equal to two pi. आता एकदम खतरनाक विचारलंय आणि मला एरिया सांगा मुलांनो. जर तुम्ही एरिया सांगितलात ना, जर तुम्ही एरिया सांगितलात ना, मी तुमच्या एरियामध्ये येणार भेटायला. एरिया सांगा. Thank you Manoj बेटा, एक हजार like completed. Okay very good, thank you thank you thank you. ये पहले ही कर देना चाहिए ना, आते आते सेशन को लाइक करना सीखो. चलो जल्दी से बोलो मुझे लास्ट और आगे बढ़ते अलग टाइप के क्वेश्चन लेंगे. ए भाई, ए ताई राहिली कुठे? ये लवकर. सात. आज समजले सर, कल काही समजले नव्हते. अच्छा चेतन को आज समजले. बघा परत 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 ब्लू कलर घेऊया. देखो minus three pi by two इथे आणि टू पाय म्हणजे इथे. आता इथून मोजायचं बघा, एक, एक दोन तीन चार पाच सहा सात. समझ में आया? Square unit. चला पुढे जाऊया. Next type of question. Now you are expert in sine and cos type of question, आप एक्सपर्ट हो चुके हो. यस सेवन, थाला for a reason. Okay थाला for a reason. Yes all my dear, now you are so confident, कर लोगे. ओके चला पुढे जाऊया. पुढचा प्रश्न, लॉग एक्स.
सर लॉग एक्स आ गया अभी, अरे कुछ नहीं, इजी होता है। लॉग एक्स क्या करेगा sir? The area bounded by the curve. देख बेटा ये जो है ना लॉग एक्स, सीधा उसको लेने का, area is equal to log, integration करके करने का, इसका शॉर्टकट नहीं है बट डायरेक्ट आ जाएगा। जो भी ये लॉग एक्स है उसका एरिया, एरिया कभी निकालना होगा तो इंटीग्रेशन लॉग एक्स, और ये एक्स की लिमिट क्या है देख बेटा, एक्स वन से टू, एक्स वन से टू खत्म। लॉग एक्स का integration one upon x, log x का इंटीग्रेशन वन अपॉन एक्स। अरे बाप रे कुछ अलग आ रहा है क्या, देखते रुको। नहीं नहीं नहीं, लॉग एक्स का इंटीग्रेशन वन अपॉन एक्स नहीं, लॉग एक्स का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स होता। अरे देवा हे काय झालं, इंटीग्रेशन मला जमत नाहीये सर, मी ऑप्शन मध्ये सोडला होता एम एच डी खाला for reason. Okay, log x, log x का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स होता है, इंटीग्रेशन चाहिए तो लॉग एक्स का इंटीग्रेशन भी आप डायरेक्टली याद करके रख सकते हो बच्चों। लॉग एक्स का इंटीग्रेशन करने के लिए आपको बोर्ड में भी ये क्वेश्चन आया था, मॉडरेटर सेशन में मैंने बताया था, मॉडरेटर ने भी बोला था ये बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है मॉडरेटर पेपर सेटर का, और वो इसको पूछते हैं। तो इसका एक फॉर्मूला होता है x log x minus x, ये फॉर्मूला होता है। अगर मैं करके देखो you into we rule से, तो u integration of one, okay, minus बड़ा इंटीग्रेशन वन का इंटीग्रेशन लॉग एक्स का डेरिवेटिव, ओके डी एक्स, ये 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 यस वही आएगा log x into x minus one का इंटीग्रेशन एक्स, तो x log x minus one. ये देखो इसका इंटीग्रेशन होता है, अगर आप सॉल्व करोगे तो x log x minus x, और ये DEFINITE INTEGRATION में सी नहीं लगाते, तो लॉग एक्स का ये डायरेक्ट फॉर्मूला भी याद करके रख सकते हो, इतना करने की जरूरत नहीं है। बोर्ड में आपको आया था, जो बच्चे थे आपको याद आ रहा है क्या? कल्पेश पाटील लिहितोय लॉग एक्सला वन ने मल्टिप्लाय करून युवी रूल लावता येईल। येस, तोच केलाय। आपल्याला लॉग एक्सचा डायरेक्ट इंटिग्रेशन पार्ट करून ठेवायला हवं। तुम्ही direct x log x minus x हे पार्ट करून ठेवा, लॉग एक्सचा इंटिग्रेशन हे असतं, ओके। आणि इथे लिमिट एक आणि दोन आहे, आता व्हॅल्यू ठेवा, एक्सच्या जागी दोन, two log two minus two, दोन ठेवलं, आता वन ठेवायचं, one log one minus one. आता लॉग वन नेहमी झिरो असतो, लॉग वन किती असतो मुलांनो, झिरो असतो। एरिया हे काय बघा, two log two minus two minus हे लॉग वन म्हणजे zero, zero into one zero, zero minus one minus minus plus one. बघा किती जमतंय बघा, हे minus two plus one minus one, two log two आहे का, टू लॉग टू नाही, मग याला आपण लॉग टू, हा जो टू इथे होता ना त्याला आपण वरती घेतो, इथे जे टू आहे त्याला इथे घेतलं की लॉग टू स्क्वेअर लॉग फोर होणार, टू लॉग टू म्हणजे लॉग फोर. तर इथे काय जमतंय बघा, लॉग फोर मायनस वन. आता हा स्पेशल क्वेश्चन आहे, लॉग एक्स आला की असं करायचं, ठीक आहे.
ऐसे करना पड़ता भैया, लॉग एक्स होगा तो एरिया ऐसे इंटीग्रेशन से करते, लॉग एक्स का इंटीग्रेशन याद ही करके रख लो भाई, वो you into we लगाते मत बैठो। ओके ठीक है, चला पुढे जाऊया। अच्छा एक हम लोग कल का शॉर्टकट लेते, एक बच्चा बोल रहा था कल का मुझे समझ में नहीं आया, तो कल का एक शॉर्टकट लेते, फिर नए नए शॉर्टकट्स और लेते। क्या था कल का शॉर्टकट? ये था the area enclose between the two parabolas. एक पैराबोला वाई स्क्वायर वाला है, याद कर तू इसे, and y is equal to x square, ये उल्टा दिया है, ये एक्स स्क्वायर वाला पैराबोला है। क्या तुम्हें याद है जो भी कसमें खाई थी हमने, वादा किया था जो मिलके, तूने ही लाया था जीवन में मेरे सवेरा, क्या तुम्हें याद है? क्या बोले रे, भूल गए? अरे पगलो, अभी कल ही सिखाया था, भूल कैसे जाते हो रे? आप भुला जाते हो एकदम। कौन सा था अपना भाई, ये बोला नहीं है, एक मिनट है रुको, फॉर्मूला खोल लेते हैं आपके लिए। कल मैंने बहुत सारी टेक्निक्स बताई थी, जो भूलेगा वो झूलेगा, जो भूलेगा वो झूलेगा। भाई भूलना मना है, भूलोगे भूलना नहीं है। देखो कल हमने ये लिया था कि कभी भी दो पैराबोला होते हैं डायरेक्ट। देखो एक तो ये सीखा था कि एक पैराबोला होगा y square equal to four a x, और एक लाइन होगी जो ओरिजिन से पास हो रही है y equal to m x, उसका शॉर्टकट था area equal to eight upon three a square upon m cube. दूसरा था अगर पैराबोला एक्स स्क्वायर वाला है और line y equal to m x है ओरिजिन से जाने वाली, तो eight upon three b square m cube. तीसरा था अगर दो पैराबोला है, एक वाई स्क्वायर वाला पैराबोला एक एक्स स्क्वायर वाला पैराबोला, तो हम एरिया लेते हैं sixteen upon three a b. Shortcut, shortcut काय असेल बघा, sixteen upon three a b. तर इथे formula area direct formula sixteen upon three a b. आता ए आणि बी ची किंमत काढण्यासाठी आपण कंपेअर करणार y square equal to four x आणि x square equal to four b y. Compare करा मुलांनो, वायच्या सोबत फोर बी आहे, इथे वाय सोबत एक आहे, इथे एक्स सोबत फोर ए आहे, इथे एक्स सोबत फोर आहे. Four a, this coefficient of x four a is compared with four, here four b, four b is compared with one, तो a is equal to four upon four one, b is equal to one upon four. Now use these terms a and b values. Here area is directly 16 upon 3, a 1, b 1 by 4, 4 4 are 16, 4 by 3. Okay, no more bore, answer is 4 upon 3. Shortcut PDF सब फॉर्मूले में है रे, ये फॉर्मूला बुक तेरे पास है ना पागल, तो वो दिया था ना तुम लोग ने लिया था ना रे।
दिवाली के टाइम देखो बहुत सारे जो हमारे टॉपर्स बैच की प्रो बैच के बच्चे थे एडवांस, उनको सबको तो फ्री में दिया था दिवाली का ऑफर करके, बिना बताए उनको गिफ्ट दिया था हमने दिवाली का। बाद में EKLAVYA की वेबसाइट पे डाल दिया। और जो अगर हमारे क्रैश कोर्स में या टॉपर्स प्लस में या किसी भी बैच में, तो आपको ये सब फॉर्मूले की शीट मैंने दी हुई ऑलरेडी, सब कोर्स में है, टेंशन मत लो। आप किसी भी कोर्स में वहां पर ये टेंशन मत लो कि कहाँ मिलेगा। कोर्स में कंटेंट में जाना, हैंड रिटन फॉर्मूला में फोल्डर में जाना, आपको सब फॉर्मूले मिलेंगे हर चैप्टर के। चलो ओके, समझ में आया? इतना हार्ड बोलता है, एकदम शॉर्टकट है भाई, ये ऐसे करने जाएंगे तो बहुत टाइम लगेगा। चल आप, ये कल का ही तरीका था, अभी और एक दो तरीके हैं, बट चलो एक सर्कल वाले पहले कराता हूँ फिर देखते हैं। सर्कल वाले क्वेश्चन सर कल ले लो, अरे आज लेंगे नहीं, सर्कल सर, सर्कल, अरे सर्कल मतलब सर कल, वृत्त, मराठीत आपण वर्तुळ असं म्हणतो। आया बड़ा सर्कल पढ़ा, और कल तो पढ़ाएंगे, आज भी पढ़ाएंगे, रोज पढ़ाएंगे सर्कल, हाँ, कल भी पढ़ाएंगे, आज भी पढ़ाएंगे। The area of the sector of the circle guys, x square plus y square is equal to 16। बहुत सारे बच्चों को बेसिक क्लियर नहीं होता, थोड़ा सा बताना पड़ेगा उनको। क्या कभी भी याद रखो, a x plus b y plus c is equal to zero, ये एक लाइन होता है जो तुम मारते रहते हो, हैं? अरे स्ट्रेट लाइन, अच्छा स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन खींचते ना, स्ट्रेट लाइन, सीधी रेखा, सीधी रेखा, समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? सर्कल म्हणजे गोल नव्हे, वर्तुळ। <laughs> ओके, कभी भी x और y के पावर में कुछ भी नहीं है, मतलब वन है तो वो क्या है, वो लाइन है, वो लाइन है। अगर समझो किसी एक दोनों का स्क्वायर हो जाए वो सर्कल हो जाता है। के से दादा देखो, ए से x square plus y square is equal to r square, ये रेडियस होता है सर्कल, ये स्ट्रेट लाइन है बाबू, ये सर्कल है बाबू। ओके, अगर एक्स और वाई दोनों का स्क्वायर हुआ तो वो सर्कल हो जाता है, ये स्ट्रेट लाइन सर्कल। पैराबोला क्या होता है? पैराबोला, पैराबोला होता है भाई कि अगर कभी एक्स वाई का स्क्वायर है और एक्स का नहीं है, या तो एक्स का स्क्वायर है वाई का नहीं है, तो ये पैराबोला होता है। पैराबोला, पैराबोला कैसा होता है? ऐसा होगा या तो ऐसा होगा या ऐसा होगा, ऐसा होगा, ऐसा तो एक होगा। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? अब ये पैराबोला होता है, एकदम ध्यान से देखो, चीजों को समझो, ज्योमेट्रिकल चीजें, कोनिक सेक्शन है। एक पैराबोला होता है, एक हाइपरबोला होता है। पहले एलिप्स देखेंगे, एलिप्स क्या होता है? एलिप्स ये जो सर्कल होता है, सर्कल, ये जो सर्कल होता है बच्चों, ये सर्कल है, सर्कल को समझो दबा दिया, दबा दबा इसको दबा, हाँ सर्कल को दबा दिया तो दबाने से क्या होगा? अंडा बन जाएगा, अंडे का फंडा फंडा, अंडे का फंडा, ओके अंडा बन जाएगा, अंडा मीन्स एलिप्स। तो ये सर्कल का ही दबा हुआ भाई है, लोगों ने दबा दिया है। तो ये क्या होता है एलिप्स मालूम है? इसके जैसा ही होता है, x square upon a square plus y square upon b square is equal to one होता है। सर्कल में कभी भी याद रखना एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट सेम होना चाहिए। एक्स स्क्वायर के साथ अगर इधर थ्री है तो ये वाई स्क्वायर के साथ भी थ्री रहना चाहिए, बट एलिप्स में ऐसा नहीं होता, एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट अलग अलग होते हैं। समझ में आ रहा है? ये एलिप्स होता है। अभी एक होता है हाइपरबोला, अरे क्या बोला, अरे हाइपरबोला, अरे क्या बोला, अरे बार बार तो बोला हाइपरबोला, वो यही होता है x square upon a square minus y square upon b square equal to one. इसका शेप बोलो, ये अंडे के दो टुकड़े करो, दोनों एक दूसरे से नाराज, तुझसे नाराज नहीं जिंदगी हैरान हूँ मैं, परेशान हूँ मैं। हर्षल बोल रहा है सर प्रॉमिस करोगे आप यूट्यूब पे कभी पढ़ाना बंद नहीं करोगे? अब पिछले छह साल से लगातार पढ़ाए जा रहे हो, आज तक नहीं बंद किया तो अब क्या करूंगा? हाँ वन मिलियन होने के बाद कोई पढ़ाना बंद करेगा क्या? ओके तो ये सारे शेप्स याद रखो बच्चों, सारे शेप याद रखना है। ओके सारे शेप याद रखना है। Straight line, circle, ellipse, hyperbola, parabola, ऐसे। तो ये कभी-कभी हमें पूछता है कि आपका जो आंसर आया है वो कौन सा शेप है, तो जिसको नहीं पता होगा ना वो फंस जाते हैं। ओके वो फंस जाते हैं। अभी आगे देखो, ये हो गया। अभी हम क्वेश्चन देखेंगे कि भाई सर्कल वाला क्वेश्चन है, कैसे पता चला? यहाँ लिखा है सर्कल, अरे लिखा है, अगर नहीं लिखा होता तो गौर से देखिए इस क्वेश्चन को, अगर सर्कल नहीं लिखा होता तो, तो हम इसके इक्वेशन से पहचान लेते। एक्स और वाई दोनों का स्क्वायर है, कभी भी एक्स और वाई दोनों का स्क्वायर होगा तो आपको ये चीज याद रखनी है, बेसिक कंसेप्ट है, कभी भी याद रखो, ज्योमेट्रिकल बेसिक कंसेप्ट है किसका, ज्योमेट्री का। ओके आयुष पाटिल लिख रहा है आपकी वजह से एटी प्लस आएंगे, ऑफलाइन में पैसा बर्बाद हो गया बहुत, अरे रे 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 देवा। ओके तो देखो कभी भी एक्स और वाई को स्क्वायर होगा तो दो दो होता है, ये भी होता है, एलिप्स भी होता है, हाइपरबोला भी होता है। फर्क कैसे पता चलेगा? ये एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के साथ एक होना चाहिए या तो दोनों में सेम होना चाहिए, तो वो सर्कल होता है। यहां पर देखो एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के साथ सेम है, अब ये सिक्सटीन है तो एक्चुअल में सर्कल होगा तो इक्वल के बाद रेडियस स्क्वायर होता है। तो अगर मैं इसको बोलूंगा x square plus y square equal to radius, circle ही होता है। क्वेश्चन बोलता है कि line y equal to x है in the first quadrant, the area of the sector of the circle.
Okay, and the line y equal to x in the first quadrant is. तो देखो अगर मुझे कभी बोले तो इसको मैं पहले ये बनाऊंगा इस तरह से, एकदम एकदम ध्यान से देखना। अब यहां पर मैं एक सर्कल बनाऊंगा, सर्कल बनाया जीरो। अब यहां से मुझे पता चलेगा रेडियस का स्क्वायर सोलह है तो रेडियस फोर हो गया, तो ये जीरो से ये पूरा रेडियस है फोर, यहाँ पर ये माइनस फोर, ये फोर रेडियस है। अब देखो यहाँ पर अगर मैं रेडियस फोर लेता हूँ तो पूरे सर्कल का एरिया क्या आ जाएगा, फिर एक सर्कल का एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, पाई आर कितना है फोर, फोर स्क्वायर, फोर स्क्वायर यानी सिक्सटीन पाई। कभी भी याद रखना पूरे सर्कल का एरिया हम डायरेक्ट आठवीं के मेथड से निकाल सकते हैं। ये पूरा जो सर्कल है, ये सर्कल का रेडियस यहाँ पर सिक्सटीन, आर स्क्वायर सिक्सटीन मतलब आर फोर है, रेडियस फोर आया, एकदम ध्यान से देखना। ये जो सर्कल है इस सर्कल का पूरा एरिया सिक्सटीन पाई है, कितना है सिक्सटीन पाई, तो पूरा सिक्सटीन पाई है। मैं बोलूंगा कि भाई मुझे सिर्फ एक टुकड़ा चाहिए, एक टुकड़ा, तो इसका एरिया कितना आ जाएगा। सिर्फ अगर मुझे पूछता, देखो मैं बेसिक बता रहा हूँ, ये क्वेश्चन को छोड़ो, क्वेश्चन बताऊंगा बट एकदम बेसिक। ओके, क्या है, अगर ये पूरा सोलह है तो ये उसका वन फोर्थ है, इसका वन फोर्थ है, सिक्सटीन पाई को वन फोर्थ है तो फोर पाई, तो सिर्फ ये एरिया फोर पाई आ गया, समझे, ये एरिया फोर पाई आ गया। अभी मैं आपको फॉर्मूला शीट दिखाता हूँ कि कभी भी आपको सर्कल दिखे, देखो ये सर्कल दिखे एकदम, एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है, four into area of shaded portion, इसका जो चार गुना होता है, ये अगर आपको मालूम है फोर, फोर पाई, तो ये फोर पाई, ये भी होगा फोर पाई, ये भी फोर पाई, ये भी four pi, standard circle sixteen pi. अगर पूरा सिक्सटीन पाई है तो उसका वन फोर्थ होगा फोर पाई। तो ये कुछ तरीके होते हैं, अभी डिपेंड करता है आपको पूछा क्या है, समझ में आ रहा है। अभी ये बोला है the area of the sector of the circle, ये तो ये है बराबर, इसको हम लोग हटाते हैं एक मिनट, हाँ, हाँ, sector of the circle and the line y is equal to x. अब ये तो y is equal to x एक लाइन है, वो कहाँ से जाएगी, देखो एकदम ध्यान से, x is equal to y बोलो या y is equal to x, मतलब अगर ये वन है तो ये भी वन, टू है तो टू, मतलब x और y दोनों सेम है, तो पॉइंट क्या होंगे, zero zero one one two two three three, ऐसे होते जाएगा। तो हमारी जो लाइन है, मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ, ये एक अलग क्वेश्चन मैं आपको ले रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए। ये हमारी लाइन है, that is y equal to x. Okay, the area of the sector of the circle and the, the area of the sector of the circle and the line in the first quadrant.
देखो एक्चुअल अगर मुझे ये चाहिए, ये अगर मुझे ये चाहिए और एक्स एक्सिस भी बोला है क्या, area of the sector of the circle and the line y equal to x, ये लाइन और ये सेक्टर क्या रहेगा बोलो। ये एरिया अगर निकालना है तो क्वेश्चन थोड़ा सा इनकम्प्लीट लग रहा है, क्वेश्चन थोड़ा सा इनकम्प्लीट लग रहा है, और बिटवीन एक्स एक्सिस बोला या सिर्फ फर्स्ट क्वाड्रेंट बोला। अगर मुझे सिर्फ इतना बोलेगा ओनली फर्स्ट क्वाड्रेंट और ये लाइन नहीं होती, देखो हाँ सारे कंडीशन में अगर ये लाइन नहीं होती तो ये सिर्फ होता तो 16 पाई पूरे का है, डायरेक्ट करते, ये पूरा 16 पाई है तो एक टुकड़ा यहाँ से यहाँ तक फर्स्ट क्वाड्रेंट में 4 पाई हो जाता, ये आंसर आता 4 पाई। बट इसने लाइन बोली y इक्वल टू एक्स, अगर इसने बोला y इक्वल टू एक्स तो ये लाइन है y इक्वल टू एक्स, तो मुझे अगर बोलेगा ये लाइन और ये जो सेक्टर है इसके बीच का बोलेगा तो ये क्या करेगा, बराबर मिडल में से जा रहा है। अगर ये पूरा 4 पाई है, ये जैसे मैंने बताया कि ये पूरा जो है 4 पाई है फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट ये वाला जो है ये पूरा अगर 4 पाई है जो ग्रीन में दिखा रहा हूँ बेटा, अगर ये पूरा 4 पाई है, पूरे सर्कल का कितना है 16 पाई, पूरे सर्कल का 16 पाई, अगर ये 4 पाई है, ठीक है, अगर ये लाइन नहीं होती तो 4 पाई आता आंसर। इसमें ही चार क्वेश्चन बता रहा हूँ अलग अलग के। अब ये लाइन है, अगर मुझे बोलेगा ये लाइन एक्स एक्सिस और ये सेक्टर के बीच में, तो ये पूरा 4 पाई है और ये लाइन बराबर बीच में से जाएगी, ये वाई इक्वल टू एक्स है ना, बराबर बीच में से लाइन जाएगी तो दो टुकड़ा करेगी। अगर ये पूरा 4 पाई है तो ये क्या हो जाएगा 2 पाई और ये 2 पाई, ओके। अगर इतना पूछा है तो 2 पाई आंसर आ जाएगा, ये आंसर आ जाएगा 2 पाई, ओके। अगर ये बोलेगा कि भाई ये लाइन और ये सर्कल और एक्स एक्सिस, तो एक्स एक्सिस ये सेक्टर और ये लाइन के बीच का एरिया क्या आ गया 2 पाई आ गया, समझ रहे हो। अगर ये लाइन नहीं होती, हमें बोलता कि सिर्फ फर्स्ट क्वाड्रेंट में बोलो, तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में ये पूरा लेते हैं, ये और ये पूरा मिलके तब 4 पाई आंसर आता। तो हर केस में आपको देखना है बिना किसी। एक लड़का प्रणय लिख रहा है कि डैश नाम का चैनल है, यूट्यूब चैनल है, वो बोल रहा है नो एडमिशन और ऊपर वीडियो के MHT-CET लिखा है। बेटा बहुत सारे फेक चैनल्स हैं, बहुत सारे फेक चैनल्स हैं, एकदम ध्यान से रखो। अब आप मेरे चैट में बता रहे हो तो मैं ज़रूर बताऊंगा आपको कि आप लोग को बच के रहना है, आप लोग को बच के रहना है। CET को लेके बहुत सारे लोग अफवाह फैलाते हैं। यहाँ बच्चा लिख रहा है कि कोई तो एक चैनल है, यूट्यूब चैनल है, वो लिख रहा है कि एडमिशन नहीं मिलेगा, सबको एडमिशन मिलता है, कुछ बच्चे जो है उनको एडमिशन नहीं मिलता जिनका परसेंटाइल बहुत कम है और जिनका ग्रुप क्वालिफाई ना। अगर आपका ग्रुप क्वालिफाई हो गया तो आपको एडमिशन मिलेगा ही मिलेगा इंजीनियरिंग, फार्मेसी, एग्रीकल्चर में। बट यही है कि जिसका परसेंटाइल कम होगा उसे कंप्रोमाइज करना पड़ता है, अपने मनचाहे कॉलेज में एडमिशन नहीं मिलेगा या तो फिर डोनेशन देना पड़ेगा, नहीं तो जो ऑन एवरेज कॉलेज होता है, लो लेवल का कॉलेज होता है, वहाँ एडमिशन लेना पड़ता है। एडमिशन तो सबको मिलता है, बट अगर कोई तुम्हें यूट्यूब पे डरा रहा है कि एडमिशन नहीं मिलेगा, ये होगा, ऐसा कुछ नहीं है। आपका 10-20 परसेंटाइल आएगा तो भी एडमिशन होता है, खाली ग्रुप क्लियर होना चाहिए पीसीएम का, समझ में आ रहा है।
बहुत सारे यूट्यूब चैनल है रोज कुछ ना कुछ फेक डालते हैं, वो भी आपको देखना चाहिए। आपको खुद पहचानना चाहिए कि कौन सा यूट्यूब चैनल जेन्युइन है कौन सा नहीं है। कोई कोई यूट्यूब चैनल मैंने ऐसे भी देखा है कि जो रोज हर हफ्ते में एक वीडियो आएगा कि मैंने 99 परसेंटाइल कैसे स्कोर किया, हर हफ्ते में मैंने COEP में एडमिशन कैसे पाया, हर हफ्ते में एक ही वीडियो बार बार आएगा। ऐसे भी यूट्यूब चैनल्स मैंने देखे, आपने भी देखे होंगे। तो आपको पहचानना है ना कि कौन से यूट्यूब चैनल्स आपके लिए यूजफुल है कौन से नहीं है। आप वो सेलेक्ट करो, वो आपका है। आप लोग इतने बड़े हो कि आपको खुद को पता चलना चाहिए कि क्या सही है क्या गलत है। आप लोग में से कुछ बच्चे पहचान नहीं पाते और फंस जाते हैं। चलो अभी हम किसी और के बारे में नहीं बोलेंगे क्योंकि हम अपने बारे में बात करेंगे। कभी भी हम अपने बारे में ही बात करें तो अच्छा है। देखो यहाँ पर एक वैसा ही क्वेश्चन है, मैं चाहूंगा कि क्या आप मुझे आंसर बता सकते हो? अरे संग संग भोलानाथ आंसर यही का। Okay, the area of the circle बिना इंटीग्रेशन, बिना इंटीग्रेशन, बिना इंटीग्रेशन स्टैंडर्ड सर्कल है। रेडियस कितना होगा मुझे बताओ। Radius, what will be the radius? क्या आप सर्कल को देखकर रेडियस पहचान सकते हो? क्या आप पहचान सकते हो इसका रेडियस कितना? कोई मुझे बताएगा? यस बच्चे बता रहे हैं, यस फाइव, बरोबर। देखो आपको ये पता होना चाहिए सर्कल कभी भी ऐसा होता है x square plus y square equal to r square. वो आर स्क्वायर ट्वेंटी फाइव है तो रेडियस क्या होगा? पांच होगा। जिसने भी फाइव बोला वो सही है, एकदम सरस। ओके सही है भैया। अभी क्या बोला देखो, the area of the circle, area, area क्या होता है? पाई आर स्क्वायर. तो एरिया क्या होगा? आर स्क्वायर, आर कितना है? Five, five square twenty five, twenty five pi. Area of circle twenty five pi आ गया। Area of circle twenty five pi, but रुको रुको है भी नहीं, रुको। इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट, पहला क्वाड्रेंट ये होता है, देखो ये पहला क्वाड्रेंट, दूसरा क्वाड्रेंट, तीसरा क्वाड्रेंट, चौथा क्वाड्रेंट। पहले क्वाड्रेंट में कितना होगा? देखो पूरे सर्कल का एरिया कितना था, पूरे सर्कल का एरिया twenty five pi, pi r square से आया, तो ये वाला जो एरिया कितना आएगा, ए वन, ये वाला एरिया मुझे बताओ। अभी मैं चाहूंगा आप बताओ, बताओ ये, ये एरिया कितना आएगा, ए वन। ये पूरे सर्कल का एरिया ट्वेंटी फाइव अपॉन पाई है, तो इसका एरिया क्या आएगा? एबीसीडी बोल सकते हो, इसमें से क्या आएगा? सीधी सी बात।
बोर्ड्स होने के बाद मुझे पता नहीं क्यों पढ़ाई करने का मन ही नहीं कर रहा। रे बाप रे बाप रे बाप रे, देवा देवा देवा, आया क्या आया? देखो ये इसका चार पार्ट है, वन टू थ्री फोर, पूरे का ट्वेंटी फाइव आया है तो उसमें से वन फोर्थ आएगा, उसका, उसका क्या आ जाएगा? अपॉन फोर आएगा ना, वन फोर्थ। तो कौन सा है वो? ए ऑप्शन सही है, option A is right guys. Okay चलो अभी और करते, देखो कुछ और करते। हाँ ये देखो जेई मेन 2015 का क्वेश्चन है, जेई मेंस 2015 का क्वेश्चन है मेरे दोस्त, जेई मेंस 2015 का क्वेश्चन है। क्या आपको मेरे दिए हुए शॉर्टकट्स कल के याद है? क्या तुझे याद है? दिया था मैंने कल क्वेश्चन, शॉर्टकट दिया था, हाँ भूल गए क्या? Y square is equal to four a x, ये अगर कोई पैराबोला है और उसके साथ y is equal to m x plus c करके कोई लाइन है, इन दोनों के बीच का एरिया, हाँ निकालने के लिए मैंने बताया था शॉर्टकट एरिया। अगर ये ओरिजिन से जाने वाली लाइन होती तो ये प्लस सी नहीं होता, तो हम एट अपॉन थ्री करके लेते, eight upon three a square upon m cube, but ये प्लस सी है, माइनस वन मतलब प्लस सी है। इसका फॉर्मूला डायरेक्ट दिया था सेवेंटी टू ए स्क्वायर, और ये वाई स्क्वायर वाला है तो अपॉन एम क्यूब आएगा। अगर ये एक्स स्क्वायर वाला पैराबोला होता तो इंटू एम क्यूब आता। देख किधर है, किधर है, किधर है, देख ये वाला वाई स्क्वायर वाला पैराबोला है फोर ए एक्स, और ये y equal to m x plus c है, ठीक है। तो seventy two a square upon m cube direct, ऐसे क्वेश्चन डायरेक्ट। तुम मुझे आंसर बताओगे, तुम मुझे आंसर बताओगे? कल हो चुका है ये, कल हो चुका है। टॉपर्स बैच में सिर्फ मैथ्स का ही होता है क्या बेटा? DINESH SIR ऐप पर सिर्फ मैथ्स है, DINESH SIR ऐप पर सिर्फ मैथ्स है, फिजिक्स के लिए पीजीएमएन ऐप है और केमिस्ट्री के लिए All About Chemistry ऐप है। हमारी जो बैचेस सेम होती है, टॉपर्स प्लस या प्रो या टॉपर्स क्रैश कोर्स, जैसा DINESH SIR ऐप पर मैथ्स के लिए मिलेगा वैसा इनके ऐप पर फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए मिलेगा, ठीक है। ब्रह्मास्त्र बुक के अगर तुमने एमसीक्यू कर लिए तो तुम यार बहुत स्ट्रांग बन जाओगे, क्योंकि उसमें एकदम हाई लेवल के क्वेश्चन है। आज पाई डे, अरे हाँ यार आज पाई डे है, सही बोला कृषु। आज चौदह मार्च है और आज पाई डे है, ठीक है। हो गया, आया क्या? कुणाल प्रजापति कहते हैं कि रीचेक करो लॉग एक्स वाला क्वेश्चन। बेटा वो एक्स कॉमन लेके मैंने किया है, वो सही है Kunal, x log x minus x होता है, सही है। तो बाद में एक्स कॉमन लेंगे तो माइनस वन होता है, तुम कंफ्यूज हो गए, मैं दिखाता हूँ वापस। बी आ रहा है सब बच्चों का, बी आ रहा है, जिसको नहीं आ रहा है देखो ये फोर ए की जगह पे टू है, तो four a equal to two, a equal to two upon four, one by two हो गया। देखो ये एम की जगह पे फोर है, ये वैल्यू रख दो, देखो ये 72 ए स्क्वायर, ए मतलब one upon two square four, M cube, four का क्यूब, एम क्यूब मतलब फोर का क्यूब, और A square one upon two square. तो देखो ये फोर से फोर कट नहीं होगा, याद रखना। ये देखो फोर, फोर वन जा फोर एट जा, टू टू जा फोर, टू नाइन जा, ये nine into one nine, four to जा एट, एट फोर जा थर्टी टू, ये ऐसे आ जाएगा, ये वन अपॉन फोर, फोर नीचे आ जाएगा। Nine upon thirty two B जिसका आया वो सही है, शॉर्टकट ये बिना इंटीग्रेशन के होता है रे। पाच दिवस झाले अजून ब्रह्मास्त्र बुक नाही आली केतन, दोन तीन दिवस लागेल, सात आठ दिवस लागतायत। हेल्पलाइन वर मैसेज कर, तुझी ट्रैकिंग आईडी घे DINESH SIR Helpline वर। जो बच्चा लॉग एक्स वाला क्वेश्चन बोल रहा था, चलो पीछे दिखाता हूं मैं, ये जेईई मेन का क्वेश्चन था। देखो जो बच्चे बोलते हैं ना इस चैप्टर में जेईई मेन के क्वेश्चन आते हैं, तो देखो जेईई मेन के क्वेश्चन को कितना टाइम लगा करने। अगर आपको शॉर्टकट आता है तो टाइम लगेगा क्या? लगेगा। देखो देखो यहाँ पर मैं दिखाता हूँ लॉग वाला क्वेश्चन, बच्चा कंफ्यूज है फॉर्मूले से, उसको बताना चाहेंगे लॉग वाला क्वेश्चन ये, ये देख बेटा लॉग एक्स का होता है ना, यहाँ पर देख वन का इंटीग्रेशन एक्स होता है, और जब एक्स कॉमन लेगा ना ये एक्स, तो एक्स कॉमन बाहर आया तो x into bracket log x minus one है ना। यहाँ पर मैंने एक्स कॉमन लिया था, यहाँ नहीं लिया। समझ में आया बच्चा, तू कंफ्यूज मत हो, ये वही चीज है, एक्स कॉमन लेके दिखाया था ये। हाँ चल ओके समझ गया। अभी देखो फिजिक्स का लेक्चर चालू हो रहा होगा, Physics Gyan Mukesh Nayak YouTube channel है जिस पर फिजिक्स का लेक्चर चालू हो रहा है। तो जो भी बच्चे यार इस सेशन में आए, सबसे रिक्वेस्ट है यार सेशन को लाइक कर दिया करो, अपने दोस्तों को बताओ। एक जेन्युइन चैनल है, DINESH SIR की जो टीम है बहुत ही मेहनत करती है और पिछले छह साल से मेहनत कर रहे हैं और लगातार बैचेस लाते हैं और पूरा करते हैं और एकदम मन से बढ़ाते हैं, डिटेल में बढ़ाते हैं, सब एक्सपीरियंस टीचर हैं। ओके विशाल बोल रहा है लिटरली जेईई मेन का क्वेश्चन सॉल्व किया मैंने। अरे हाँ, भरोसा नहीं हो रहा क्या? ये देख जेईई मेन 2015 का क्वेश्चन था ये, लिटरली <laughs> है ना। बच्चा खुश हो गया, जेईई मेन का क्वेश्चन मुझसे सॉल्व हो गया। ओके तो भाई यार आपको पता होना चाहिए, बहुत सारे बच्चे अभी इलेवन ट्वेल्थ में उनको पता नहीं होता। ओके मेरी टीम जो है बहुत ही जेन्युइन टीम है, हमसे जुड़े रहो। और मैं जिस तरीके से बता रहा हूँ ये क्यों बता पा रहा हूँ, क्योंकि ये इतने सालों का एक्सपीरियंस है, ये सारी चीज़ों के लिए मैंने, अ, लर्निंग बाय डूइंग किया है। मतलब मैंने बहुत सारी चीज़ें अलग-अलग तरीके से सॉल्व कर करके बहुत सारे तरीके जो है वो निकाल के यहाँ पर उसका भी रेफरेंस लिया है, बहुत सारे रेफरेंस बुक का, और बहुत सारे जो नए-नए तरीके ईजाद हो सकते हैं या पहले से ईजाद किए हुए हैं वो यूज करके मैंने पूरी फॉर्मूले बुक में दे दिया आपको। इसमें और भी कुछ फॉर्मूला है, जो लोग सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं भाई और भी कुछ फॉर्मूला है, एलिप्स के लिए कुछ फॉर्मूला है, अगर आपका एलिप्स है उसके लिए भी फॉर्मूला है, अगर एरिया ऑफ एलिप्स वाला भी फॉर्मूला है फॉर्मूला शीट में। और बाद में मैंने ये बुक कंपाइल की है, आप लोग देखोगे कि बहुत मोटी मोटी बुक्स रहती है, बट DINESH SIR की बुक जो है फॉर्मूले की इतनी छोटी है। ये सिर्फ फॉर्मूला बुक ही नहीं है, इसमें शॉर्टकट्स भी है।
इसमें शॉर्टकट्स भी है, फॉर्मूले के साथ साथ शॉर्टकट्स है जिसका यूज करो और आपको मेरे एक्सपीरियंस का फायदा होना चाहिए। मैं आपको बता के जाना चाहूंगा दो मिनट कि बहुत सारे बच्चे नए आए, उनको ये भी पता नहीं था कि मैं मैथ्स का टीचर हूँ। इंग्लिश हिंदी के लेक्चर में आए, वो बोलते हाइला मैथ्स का टीचर देखो, अरे इंग्लिश का टीचर देखो मैथ्स पढ़ा रहा है। बच्चा मैं मैथ्स का टीचर हूँ रे, मैं तो इंग्लिश तुम लोग को एग्जाम में मदद करने के लिए पढ़ाता हूँ। ओके, तुम लोग को बता दूं, मैंने ट्वेल्थ करने के बाद, ट्वेल्थ बारहवीं आपने जो अभी किया उतना करने के बाद, ये मेरा 2003 में कंप्लीट हुआ था, जब तुम पैदा भी नहीं हुए थे तब मैं बारहवीं कर चुका हूँ। पहली बात तो वो मेरा आपके लिए एक एक्सपीरियंस है कि जब आपका जन्म हुआ था उसके काफी पहले मेरी ट्वेल्थ हो चुकी है, पहला अचीवमेंट तो ये है। दूसरा, एक दो तीन साल लगे थे मुझे बैचलर ऑफ साइंस की डिग्री लेने के लिए, टीचर बनना था बाद में, पहले डॉक्टर बनना था। मेरे डॉक्टर बनने के लिए कुछ पता नहीं चल रहा था तो मैं टीचर बनने की कोशिश किया। टीचर बनने के लिए बीएड करना पड़ता है, तो मैंने बीएससी करी 2006 में, बीएड किया बैचलर ऑफ एजुकेशन, ताकि मैं प्रॉपर टीचर बन जाऊं। ओके, क्योंकि मुझे टीचर बनना था, बच्चों को पढ़ाना था, मेरा पूरा नॉलेज जो है वो देना था। तो ट्वेल्थ मैंने किया, ट्वेल्थ 2003 में, 2006 में मैंने बैचलर ऑफ साइंस किया, उसके बाद बैचलर ऑफ एजुकेशन ये डिग्री लेते ही मैं एक प्रॉपर टीचर बन गया था। बट मैं एक स्कूल लेवल का टीचर बन चुका था कि अब मैं स्कूल में पढ़ाने के लायक बन चुका हूँ, मेरे पास इतना क्वालिफिकेशन आ गया है कि मैं स्कूल में पढ़ा सकता हूँ। उसके बाद मैं मुझे कॉलेज में पढ़ाना था, उसके बाद मैंने मास्टर इन साइंस किया, एमएससी जिसको बोलते हैं, 2010 में दो दो साल की डिग्री होती है ये। अब मैं कॉलेज इलेवन ट्वेल्थ के बच्चों को पढ़ाने के काबिल हो चुका था। उसके बाद मैं बोला यार और पढ़ते हैं, मैंने master of arts in education किया, यानी जो ये बीएड के ऊपर का मास्टर डिग्री है, बीएससी का मास्टर डिग्री, ये किया 2014 में, यानी 2013-14 दो साल मैंने गैप लेके किया। तो मेरे पास बच्चों चार डिग्री है। इसके बाद प्रिंसिपल पोस्ट के लिए एक डिग्री चाहिए होती है जिसका नाम है DSM, diploma in school management, इससे प्रिंसिपल बनते हैं। ओके, प्रिंसिपल पोस्ट के लिए महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने कंपलसरी किया। ये मैंने डिप्लोमा ले रखा है यशवंतराव चव्हाण, एक ही यूनिवर्सिटी जो देती है, बाकी सब मैंने मुंबई यूनिवर्सिटी से किया है। पूरे इंडिया में सबसे टफेस्ट यूनिवर्सिटी होती है मुंबई यूनिवर्सिटी, सबसे टफेस्ट, कोई कॉपी नहीं होती है और बहुत टफ चेकिंग होती है, और हर एक एग्जाम में फर्स्ट क्लास लाया मैंने, ठीक है। तो इस तरह से इसके बाद भी ये हुआ कि चलो सर आप बीएससी करें, बीएड करें, स्कूल के बच्चों को पढ़ा सकते हैं टेंथ, आपने एमएससी किया, फिर आप इलेवन ट्वेल्थ के बच्चों के लिए क्वालिफाइड हो गए, आपने एमएड किया, अब आप बीएड वाले जो टीचर बनना चाहते हैं टीचर लोग को सिखा सकते हो। फिर मैं बोला आप डिग्री कॉलेज के लिए, तो उसके लिए एक एग्जाम होती है एनटीए, जो नीट और जेई कंडक्ट करता है, उसकी तरफ से एक नेट एग्जाम होती है, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट लेक्चररशिप के लिए, जिससे प्रोफेसर बन सकते हैं।
ओके, लेक्चररशिप होता है जिससे आप प्रोफेसर बन सकते हैं। मैंने पूरे ऑल इंडिया लेवल ये किया, इसलिए मैं अपने नाम के आगे प्रोफेसर लिख सकता हूँ। ओके, याद रखो, क्योंकि प्रोफेसर कौन होता है जो डिग्री कॉलेज में पढ़ाते हैं और उनको भी बहुत साल लगते हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर पहले बनना पड़ता है, फिर प्रोफेसर, इस तरह से होता है। बट जनरली अभी सब लोग जो भी नेट क्वालिफाई किए वो लिख सकते हैं। जो पीएचडी करता है, जो पीएचडी करेगा वो अपने नाम के आगे डॉक्टर लिख सकता है। ठीक है, फिलहाल मैंने पीएचडी नहीं की क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिल रहा था। ओके, तो ये प्रोफेसर मैं अपने नाम के आगे लिख सकता हूँ और नेट होने के बाद मैं किसी भी लेवल के बच्चों को पढ़ा सकता हूँ, डिग्री कॉलेज के बच्चों को भी पढ़ा सकता हूँ। पढ़ा सकता हूँ मतलब मैं क्वालिफाइड हूँ। अगर कोई कॉलेज डिग्री कॉलेज का बोले कि हमें टीचर की जरूरत है, so I am qualified for every type of college. मैं स्कूल के लिए भी क्वालिफाइड हूँ, जूनियर कॉलेज के लिए भी क्वालिफाइड हूँ, जो एजुकेशन कॉलेजेस होते हैं जो टीचर्स बनाते हैं उनके लिए क्वालिफाइड हूँ, मैं प्रिंसिपल पोस्ट के लिए क्वालिफाइड हूँ, मैं पूरे ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन तक के बच्चों को पढ़ाने के लिए क्वालिफाइड हूँ। सो योर टीचर जिससे आप सीख रहे हो, he is very highly qualified. समझ में आ रहा है? Very very highly qualified. And मैं पढ़ा कब से रहा हूँ? जब मेरी ट्वेल्थ हो गई थी उसके बाद मैं सेकेंड ईयर डिग्री से पढ़ा रहा हूँ 2004 से। एंड आप अगर काउंट करोगे सेकेंड ईयर बीएससी से, क्योंकि मुझे टीचिंग में जाना था, मैंने यहाँ डिसाइड कर लिया था फर्स्ट ईयर के हाफ में ही, तो उसके बाद मैं सेकेंड ईयर से पढ़ाना चालू कर चुका था। As a tuition coaching classes मैंने पढ़ाना चालू किया था। एंड 2004 से आज लगभग 20 साल हो गए हैं, आज लगभग 20 साल हो गए, पिछले 20 सालों का एक्सपीरियंस है, 20 इयर्स एक्सपीरियंस। ये बहुत मायने रखता है। ये मैं कभी बोलता नहीं आप लोगों को, मैं रोज आता हूँ पढ़ाता हूँ, कभी मैंने बोला नहीं कि मैंने कितनी पढ़ाई की नहीं की, मेरे पास डिग्री कौन सी है। पर ये बताना तब जरूरी पड़ जाता है कि जब कमेंट में कुछ बच्चे लिखते हैं कि कहीं पर ये बताया जा रहा है वो बताया जा रहा है। समझ में आ रहा है? These are my degrees, four, दो, two bachelor degree, two master degree, one diploma for principal post, okay. And एक तो एकदम पूरे इंडिया का सबसे टॉप का एग्जाम होता है जिसको क्लियर करने के बाद ही लेक्चरर बन सकते हो डिग्री कॉलेज। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? So these are my qualification and last year, last twenty years I am teaching. तो भैया मुश्किल से आप जितने भी टीचर से पढ़ रहे होंगे, आपके कॉलेज के हो या आपके स्कूल के हो, उनके पास जो डिग्री आप पूछ लेना और मेरे डिग्री से कंपेयर कर लेना, हो सकता है कि कोई मुझसे भी ज़्यादा क्वालिफाइड हो, रेयरली मिल भी सकते हैं, बट फिलहाल मैं तुमको पढ़ा रहा हूँ तो I am very highly qualified in terms of education and totally from Mumbai University. ऐसा भी नहीं कि कोई एक ऐसी यूनिवर्सिटी से जहां पर सिर्फ पैसा देके डिग्री मिलती है, वैसा नहीं है। प्योर एकदम पढ़ाई करके एग्जाम देके अच्छे से लाया और मुंबई यूनिवर्सिटी बहुत टफ चेकिंग करती है। Everything is from Mumbai University. खाली ये डीएसएम सिर्फ एक ही यूनिवर्सिटी में यशवंतराव चव्हाण, जो गवर्नमेंट ने कंपलसरी किया है। ठीक है, तो भैया हल्के मत लेना, बहुत बहुत मेहनत करते हैं। ओके, चलो फिर बाय एवरीवन, मिलते हैं अभी नेक्स्ट लेक्चर में नए चैप्टर के साथ। Bye bye everyone, take care, bye bye, bye bye एकदम।
डीएसएजी क्या है, ये भी मेरे पास एक डिप्लोमा है जो मैंने अभी आपको बताया नहीं है। Diploma in software application and graphics, ये मेरे पास एक डिप्लोमा है। मैंने एक डिप्लोमा किया हुआ है जिसकी वजह से मुझे टेक्निकल नॉलेज आया। हमारे टाइम के लोगों के पास टेक्निकल नॉलेज नहीं होता था। मैंने अपनी ग्रेजुएशन के बाद ही ये डिप्लोमा किया सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन का, जिससे मुझे पूरे डिज़ाइनिंग करने आ गई, जिसमें कोरल ड्रॉ हो गया, जो बहुत सारी डिज़ाइनिंग्स होती है वो सब मैं करता हूँ। जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं उसको किस तरह से डेवलप करना, ये सारी चीज़ें मैंने सीखी हुई है। ग्राफिक्स यानी डिज़ाइनिंग से रिलेटेड, तो वो चीज़ें मुझे आज भी काम आती है मेरे काम में। चलो bye bye everyone, bye bye everyone.